वहां पर समीकरण है उन्हें किस तरीके से साधने की कोशिश बीजेपी की ओर से की जाती है। आप नजर बनाए रखिएगा इस बैठक पर भी, बड़ा महत्वपूर्ण बैठक है। बहुत शुक्रिया आपका लवली तमाम जानकारियों के लिए। और खबरों में आगे बढ़ेंगे, madhusudan mistry भी आज एक महत्वपूर्ण बैठक लेंगे। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, कांग्रेस के सभी 25 ऑब्जर्वर्स इस बैठक में मौजूद रहेंगे, बैठक की अध्यक्षता करेंगे। पीसीसी वॉर रूम में आज 11 बजे ये बैठक होगी। प्रदेश की सभी विधानसभा सीटों का फीडबैक लिया जाएगा। विधानसभा चुनाव के सीनियर ऑब्जर्वर madhusudan mistry है जो अध्यक्षता करेंगे और कुल 25 ऑब्जर्वर जिन्होंने फीडबैक इससे पहले भी लिया है, अलग अलग जगहों पर पहुंचे हैं। जमीनी स्तर पर पार्टी कितनी मजबूत है इसका जायजा उनकी ओर से लिया गया है और कांग्रेस के ये सभी 25 ऑब्जर्वर भी इस बैठक में शामिल होंगे, हिस्सा लेंगे। madhusudan mistry इनसे खास चर्चा करेंगे कि क्या है इस वक्त कांग्रेस पार्टी के समीकरण, क्या है मजबूती वहां पर और कौन कौन सी वो जगह जहां पर पार्टी को और भी ज्यादा विचार करने की जरूरत है, क्योंकि अब चुनाव बेहद नजदीक है और दोनों ही पार्टियां लगातार तैयारियों में जुटी हुई है। कांग्रेस भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है, लगातार बैठकों का दौर जारी है, मंथन चिंतन लगातार जारी है। मिशन रिपीट को लेकर एक और महत्वपूर्ण बैठक 2023 में किस तरीके से कांग्रेस में सत्ता में कांग्रेस बनी रहे, इसी को लेकर ये महत्वपूर्ण बैठक होगी। madhusudan mistry ये बैठक करेंगे जहां पर 25 ऑब्जर्वर्स भी मौजूद रहेंगे। अब किस तरीके से आगे की चुनाव को लेकर रणनीति तैयार की जाती है इस बैठक में, इस पर बड़ा फैसला हो सकता है। पीसीसी वॉर रूम में ये महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है। सुबह 11 बजे का वक्त दिया गया है, यानी कि अब एक घंटे का भी वक्त नहीं बचा हुआ है। एक घंटे के अंदर अंदर इस बैठक की शुरुआत होगी। सहयोगी बाबूलाल धायल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बाबूलाल, 25 ऑब्जर्वर्स की बैठक लेंगे madhusudan mistry, क्या खास चर्चाएं होने वाली है आज?
देखिए, ये जो ऑब्जर्वर्स हैं इनको पिछले एक महीने पहले जो है ना इनको फील्ड में भेजा गया था और तभी से ये लोग सारी विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करके और आज अपनी पूरी रिपोर्ट को तैयार करके और madhusudan mistry के सामने आ रहे हैं। तो सबके पास में सारी विधानसभाओं की जानकारी है, ग्राउंड की रियलिटी है, किस तरह से कांग्रेस पार्टी चुनाव जीत सकती है, क्या उसके सामने चुनौतियां हैं, कौन जिताऊ उम्मीदवार हो सकता है। तो धरातल की पूरी रिपोर्ट लेकर के और कांग्रेस का ऑब्जर्वर आज madhusudan mistry के सामने होगा और विस्तार से चर्चा होगी, पूरा मंथन होगा और फिर जब स्क्रीनिंग कमेटी से फाइनल करके तो मधुसूदन के पास जो होगा वो उससे मिलान भी करेंगे कि धरातल की रिपोर्ट क्या है और सर्वे की रिपोर्ट्स हैं उसमें क्या समानताएं हैं और कौन चेहरा जिताऊ हो सकता है, किस चेहरे के सामने दिक्कतें हैं, तो उसको लेकर के एक आज बड़ी बैठक शुरू हो रही है। आज और कल 2 दिन तक ये बैठकें चलेंगी, जिसमें पूरे राजस्थान की जो सियासी तस्वीर है उसमें किस तरह जीत की संभावनाएं बन सकती है, उस पर बीजेपी कांग्रेस पार्टी मंथन करने जा रही है। साथ ही बीजेपी का किस तरह का माहौल है, बीजेपी किस तरह से मजबूत है और किस तरह से बीजेपी के जो बीजेपी की प्रत्याशियों को मैदान में उतारने की तैयारी है, तो उस पर भी राय मशवरा होगा। तो एक तरह से जब टिकटों का काउंटडाउन अब होने वाला है, उससे पहले ये सारी चीजें की जा रही ताकि कोई गुंजाइश ना रहे। जिताऊ जो चेहरे हैं तो पार्टी मैदान में उतारना चाहती है, तमाम राय किया जा रहा है। और madhusudan mistry क्योंकि बहुत ही तजुर्बे वाले नेता हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने उन्होंने चुनाव लड़ा है, तो उनके पास जो एक्सपीरियंस है, पार्टी उसका पूरा फायदा उठाने की कोशिश कर रही है कि न्यूट्रल ओपिनियन जो है उनके पास में आएगा। इनमें सारे के सारे जो ऑब्जर्वर्स हैं उनसे चर्चा करने के बाद में, तो जब
पार्टी का आला कमान बैठ करके एक साथ जब टिकटों के फाइनल करने की तैयारी करेगा या जब राय मशवरा फाइनल दौर में होगा, तब ये जो फीडबैक है बहुत काम का होगा। यानी कि पार्टी ने तय किया है कि जो कांग्रेस के लिए जो समर्पित होगा, जिसमें विनेबिलिटी होगी, उसी को मैदान में उतारा जाएगा। तो उन चेहरों की तलाश का जो काम है वो ऑब्जर्वर्स के कंधे पर है। और ये ऑब्जर्वर्स हैं, ये पिछले एक महीने से राजस्थान के गांव कस्बों की खाक छान रहे हैं, धरातल के कार्यकर्ता से मिल रहे हैं, उन सब से इन्होंने फीडबैक लिया है और किस तरह से पार्टी चुनाव में जीत दर्ज कर सकती है, किस तरह से उनके पार्टी के सामने एंटी इनकम्बेंसी से निपटने की जो चुनौती है उससे बाहर निकला जा सकता है। तो इनके पास में सारी रिपोर्ट है जिसको आज साझा करेंगे, अपनी ओर से राय मशवरा भी करेंगे और madhusudan mistry के साथ में बैठ करके चुनावी चर्चा होगी। तो एक तरह से इलेक्शन मोड में कांग्रेस पार्टी बीजेपी के मुकाबले के लिए
बिल्कुल बाबूलाल, कांग्रेस पार्टी इलेक्शन मोड में है, बैठक भी बड़ा महत्वपूर्ण है। जिताऊ उम्मीदवार के लिए तो रिपोर्ट तैयार कर ली गई है, टिकाऊ उम्मीदवार पर भी लगातार कांग्रेस का फोकस है। क्या ये मुश्किल नहीं है कांग्रेस के लिए पता करना कि टिकाऊ उम्मीदवार कौन है?
बहुत मुश्किल होता है। हर 5वें साल में जहां सत्ता बदलने की एक परंपरा है जिस सूबे में, तो वहां पर स्थितियां ऐसी नहीं है कि कांग्रेस जैसा सोचती वैसा हो जाए। कांग्रेस पार्टी की कोशिश ये है कि लोकप्रिय चेहरा होना चाहिए, अगर उसकी टिकट कटती भी है और कोई दूसरा जीता हुआ है तो उसमें त्याग की भावना होनी चाहिए। इसलिए कांग्रेस पार्टी ने तय किया कि समर्पण भाव जिन कार्यकर्ताओं में होगा उनको वो तरजीह देगी, उनको साथ लेकर चलेगी। और ग्रास रूट का जो वर्कर बरसों से काम कर रहा है, लोकप्रिय है, लेकिन जिसकी पहुंच जयपुर दिल्ली तक नहीं है, उसको आगे बढ़ाने की कोशिश है। और पार्टी ने साफ कर दिया कि इस बार सिफारिशी नेताओं को टिकट नहीं देंगे, जिनके रसूख तो ऊपर तक होते हैं लेकिन धरातल पर वो बहुत कमजोर होते हैं।
हाँ
तो ऐसे नेताओं को जो टिकट देने की परंपरा रही है उससे पार्टी बाहर निकलना चाहती है। और जो कांग्रेस की रीति नीति सिद्धांतों में रचा बसा।
ठीक है। अब बाबूलाल, बैठक में क्या तय किया जाता है, किस फॉर्मूले पर टिकट दिया जाता है और कौन है जिताऊ और टिकाऊ, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। आप नजर बनाए रखिएगा। बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए। झुंझुनू से बड़ी खबर सामने आ रही है, मुख्यमंत्री ashok gehlot का आज मैराथन दौरा रहने वाला है। आज बिसाऊ के दौरे पर मुख्यमंत्री ashok gehlot रहेंगे। सुबह 11:30 बजे बिसाऊ पहुंचने का कार्यक्रम तय किया गया है। यहां पर 19 विकास कार्यों का मुख्यमंत्री ashok gehlot शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे। धोलपालिया जोहड़ में जनसभा को भी मुख्यमंत्री ashok gehlot संबोधित करेंगे। महाविद्यालय भवन और खेल स्टेडियम का भी शिलान्यास किया जाएगा। मुख्यमंत्री ashok gehlot दोपहर 1 बजे बीकानेर के लिए रवाना होंगे। व्यापारियों और उद्यमियों से भी संवाद करेंगे। तो आज कई खास कार्यक्रम रहने वाले हैं मुख्यमंत्री ashok gehlot के। मैराथन दौरा एक एक कर कई खास कार्यक्रम में शामिल होंगे, संबोधन भी करेंगे। और इसके साथ साथ जैसा कि लगातार हम तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं, जहां पर संवाद कार्यक्रम के जरिए मिशन 2030 को लेकर मुख्यमंत्री ashok gehlot लोगों से फीडबैक ले रहे हैं कि कैसे राजस्थान को अग्रणी राज्यों में शुमार किया जाए। और इसी को लेकर आज एक बार फिर से व्यापारी और उद्यमियों के साथ मुख्यमंत्री ashok gehlot संवाद करने वाले हैं। दोपहर 1 बजे वो बीकानेर के लिए रवाना हो जाएंगे और यहीं पर व्यापारियों और जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, उद्यमी हैं, उनसे भी संवाद करेंगे। और रुक लेते हैं इस बीच मिल रही एक और बड़ी खबर का। कोटा से बड़ी खबर है, जहां पर छात्रों की खुदकुशी मामले पर बड़ी खबर और बड़ी अपडेट आपको बताते चले। सुसाइड मामलों पर कमेटी ने रिपोर्ट पेश कर दी है। स्टेट लेवल कमेटी ने राज्य सरकार को यह रिपोर्ट पेश की। तनाव प्रबंधन, मानसिक स्वास्थ्य पर नई गाइडलाइन जारी की गई है। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा भी लिया जाएगा। फेशियल रिकॉग्निशन टेक्निक स्थापित करनी होगी। एफआरटी से छात्रों की क्लास में फेक अटेंडेंस पर भी रोक लग सकेगी। तो लगातार जिस तरीके से छात्र खुदकुशी कर रहे थे, कोटा में लगातार आंकड़े बढ़ते चले जा रहे थे, जिसे लेकर न सिर्फ प्रशासन बल्कि सरकार भी बेहद गंभीर थी। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने भी इससे पहले बयान दिए थे और उन्होंने कहा था कि अब वो एक भी सुसाइड नहीं देखना चाहते हैं। और इसी से जुड़ी ये बड़ी खबर आपको बता रहा है, सुसाइड मामलों पर एक जो कमेटी गठित की गई थी उसी ने अपनी रिपोर्ट पेश की है। रिपोर्ट में क्या कुछ लिखा है ये आपको बताते चले। स्टेट लेवल कमेटी ने राज्य सरकार को रिपोर्ट पेश की है और तनाव प्रबंधन को लेकर खास जानकारी दी गई है।
और प्रतापगढ़ फायरिंग मामले में आपको अपडेट बताते चले, जंगल में पुलिस का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। उदयपुर सहित आसपास के जिलों से ड्रोन भी मंगवा लिए गए हैं। ड्रोन से जंगल में आरोपियों की तलाश की जाएगी। आरोपियों की तलाश में सभी थाना अधिकारी जुटे हैं। आरोपियों ने नाकाबंदी के दौरान पुलिस पर भी फायरिंग की थी। फायरिंग में पुलिस का एक जवान घायल हुआ था और अब सबसे पहले पुलिस की ओर से कोशिश है कि जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाए। और यही वजह है क्योंकि जंगल क्षेत्रफल है, ऐसे में आरोपी छिपे हुए हैं, उन्हें पकड़ना मुश्किल हो रहा है और आसपास के जगहों से ड्रोन मंगा लिए गए हैं ताकि आसमान के जरिए आरोपियों पर नजर रखी जाए और उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाए। तो जंगल में पुलिस का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। प्रतापगढ़ फायरिंग मामले से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर थाना अधिकारी भी लगातार आरोपियों की तलाश में जुटे हुए। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद नजर आ रही है और कोशिश सिर्फ इतनी है कि सबसे पहले और जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि फायरिंग में पुलिस का एक जवान भी जख्मी हुआ है और यही वजह है कि इस पूरे मामले को पुलिस गंभीरता से ले रही है और तमाम वो कोशिशें पुलिस की ओर से की जा रही है जिससे कि जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाए। आरोपी चूंकि जंगल में छिपे हुए ऐसी आशंकाएं जताई जा रही है और यही वजह है कि ड्रोन से भी खास वहां पर नजर रखी जाएगी। चंचल कुमार सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। चंचल, क्या है वहां पर तैयारी पुलिस की ओर से कि आरोपी जल्द से जल्द गिरफ्तार हो सके?
जी बिल्कुल, पुलिस पर फायरिंग करने के बाद ये जो आरोपी हैं वो सीता माता के जंगलों में चले गए हैं और सीता माता का जंगल काफी घना होने के कारण पुलिस को जो उनकी तलाश में सकती पुलिस उदयपुर सहित आसपास है वहां से गए हैं और मदद से आरोप की जाएगी, क्योंकि जंगल का और काफी बड़ा।
ठीक है चंचल, अब ड्रोन की भी मदद ली जानी है, अब देखना है कि ये कितना कारगर साबित होता है। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए।